हेलो दोस्तों, मैं आप लोग भी फिर से नया वीडियो लेकर आया हूँ। इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि हमारे शरीर में कैल्शियम की कमी क्यों हो जाती है और कब होती है, और कैल्शियम की कमी क्यों होती है और इसे कैसे दूर करें, कैल्शियम की कमी को हम दूर कैसे करें। यदि आप मेरे चैनल पर भी नए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें और जुड़े हुए वीडियो के इन तक, ताकि मेरे चैनल की कोई बातें आप लोगों से मिस ना हो। और कैल्शियम की कमी कैसे दूर करें। हमारे शरीर में एक हेमोपैथाथायरम जो एक ऐसी बीमारी होती है जो हमारे शरीर में जो कैल्शियम की मात्रा होती है वो हमेशा नीचे की ओर गिराती है। यदि आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो तो आपके मसल्स सिस्टम में पेन होने लगेगा और मसल्स सिस्टम में पेन हो जाएगा और बार बार आपको ग्रिप्ट यानी कि टाँच लगने लगने लगेंगी, जो मसल्स में स्पास जाने का काम करती हैं। जो पेन आता है वह कैल्शियम की कमी से ही शरीर में पेन होता है। वो मोस्टली थाई और मोस्टली अर्म मसल्स में आता है और चलने के फिरने में पेन भी होने लगता है, यानी कि चलने फिरने में भी पेन होने लगता है। इसको आप ऐसा माना जाता है कि कैल्शियम की कमी से मसल्स के जोड़ों में भी पेन स्टार्ट हो जाता है और पूरे शरीर में थकावट, यानी कि आपको काम करने की इच्छा भी नहीं करेगी, थकावट एहसास होने लगेगी। कैल्शियम की कमी से हार्ट हार्ट के मसल्स की भी फैशन फंक्शन गड़बड़ा जाती है और भी हार्ट की सिस्टम पर भी डर रहता है। यदि आपकी कैल्शियम का काउंट कम हो रहा है, यदि आपकी कैल्शियम का काउंट कम हो रहा है तो आप शरीर में कैल्शियम की मात्रा को शरीर को थकावट और सुस्ती महसूस होने लगेगी लगातार। यदि आप को ये सब चीज़ों का सामना करना पड़ रहा है तो आप एक बार डॉक्टर से चेकअप ज़रूर करवाएं और डॉक्टर के प्रमाण अनुसार आप कैल्शियम की टेबलेट और विटामिन की टेबलेट ज़रूर लें, ताकि आपके शरीर में जो ये दिक्कत आ रही है, यानी कि थकावट, यानी कि काम करने में मन नहीं लगता है, ऐसी भी बहुत सारी हैं, घुटनों में दर्द या फिर मसल्सों में दर्द, चलने फिरने में थकावट, रीढ़ में दर्द, ये सब कैल्शियम की कमी से ही होता है। यदि आपको ये सब कोई भी दिक्कत एहसास पड़ रही तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाके और अपना चेकअप करवाएं और साथ में कैल्शियम इत्यादि का दूध के साथ कैल्शियम की टेबलेट का सेवन करें। यदि आप को यदि काफ़ी दिन से यदि दर्द चल शरीर में हो रही तो आपको ये एहसास नहीं होता है कि हमारे शरीर में क्या दिक्कत है। बहुत लोग कहते हैं थकावट के कारण दर्द होता है, बट ऐसा कुछ नहीं। यदि आपके शरीर में कोई कमी ना हो तो आपके शरीर में कोई थकावट नहीं होगी। तो इससे पहले यदि आपको कोई ऐसी समस्या है तो आप बढ़िया डॉक्टर के पास जाके अपना चेकअप करवा के उसके प्रमाणानुसार आप अपना इलाज ज़रूर कराएं, ताकि आपके शरीर में कोई दिक्कत ना रहे और कैल्शियम की कमी भी ना रहे। और आपके स्टोन, यदि आपकी हड्डियाँ जैसे पत्थर की जैसे बनी रहें और आपके हड्डियों में जो भी दर्द यानी कि मसल्सों में दर्द होती है और मानसिक तनाव भी आ जाता है कैल्शियम की कमी से, तो ये सब आपको विशेष ध्यान देना है। यदि आप मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा दें, ताकि मेरे वीडियो भी आप लोगों तक बराबर पहुंचती रहें और अच्छी अच्छी जानकारी मिलती रहे। और यदि आप कैल्शियम की टैबलेट बगैर डॉक्टर के बताए से यूज कर रहे हैं तो आप एक बात का विशेष ध्यान दें, क्योंकि यदि आप कैल्शियम की टैबलेट यूज कर रहे हैं तो आप गर्म दूध को शाम को एक टैबलेट ज़रूर लें। यदि आप दूध के साथ लेंगे तो आपको काफ़ी से काफ़ी अच्छा रिजल्ट ज़रूर मिलेगा।